दिल्ली में पानी का संकट घहरा गया है, कई लाकों में पानी की फारी किल्लत देखी जा रही है, लोगों को पीने तक का पानी नसीब नहीं हो रहा है, टैंकरों के जरीए लाकों में पानी दिया जा रहा है, तो वहीं दिल्ली में पानी की कमी पर बीजे पीने के ज़िवाल स पूरा नहीं कर पारें टैंकर आता है तो वहाँ पर फबले कितनी बड़ी संख्यावेश पहुँ जाती है कि किसी को कुछ मिल नहीं पाता है एक-एक पांच-पांच और इसलिए हम दिल्ली वालों तक पानी नहीं पहुचा पा रहे हैं तो ये कुल मिलाकर हर्याना सरकार और दिल्ली सरकार की लड़ाई है जिसके हम्याजर लोगों को भुगतना पड़ रहा है तो ये चार तस्वीरे आप देखें गीता कॉलर्णी संगम बिहार संजय कैम चाड़केपूरी की और बीजेपी उधर प्रदर्शन कर रहे हैं तो ये तीन तस्वीरे लोगों की परिशानियों को बयान करती हुए कि पानी के किलत से वो किस तरह से जूज रहे और चौती तस् तस्वीर आप देखिए तस्वीर बता रहे है कि इस वक्त बिन पानी दिल्ली वासियों का क्या हाल हो रहा है जिस एलाके में टैंकर पहुंच रहा है वहां पानी लेने के लिए लोग टैंकर पर चड़ते हुए नजर आ रहे हैं लोगों की कोशिश है कि किसी तरह उनको पी बरने के लिए उनके हाथ में नेकि डिबे हैं दो डो तीन तीन डिबे क एक आदमी लिया हुआ है कि जल्दी से पानी भर ले जाहिर सी बात है कि खानाइब नाना है कपड़े धोने हैं नहाना है घर साफ करना है इन सबी चीजों में पानी की झरूरत होती है और यह तस्वी इसमें किसी भी एक राजनेतिक दल को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। ये 75 साल के आजादी की कहानी को बयान करती हुई तस्वीरे हैं कि लोग कितने परेशान हैं, पानी की कल्लत हैं। और दिली में बीजेपी संकट पर अर्विंद केजरिवाल सरकार पर शमा चाहती हूँ, दिली में पानी के संकट पर बीजेपी ने केजरिवाल सरकार पर हमला बोला है, बीजेपी ने कहा है कि केजरिवाल ने दिली को बून-बून पानी के लिए तरसा दिया है। तब पानी के लिए तराहिमाम कर रही है, ये आमादमी पाटी की सरकार ने एक बनावटी क्राइसिस क्रिएट करा है वो जलबोट जो 600 करोड के मुनाफे में था 2013 में, आज 73,000 करोड के घाटे में है जवाब देही बंदी है केजिरिवाल सरकार, ये वो सरकार है जो हमेशा बचन देती थी मुफट पानी के, आज दिल्ली बूद बूद के लिए तरस रही है अर्विन केजिरिवाल के एक परबंदन का नतिजा है, मैं आकणों के साथ साबित कर सकता हूँ कि दिल्ली को 1099 पानी की सकारी आरिना दे रहा है और कल से ये प्रदर्शन जो है वो दिल्ली सचेवाले के बाहर चल रहा है, दिल्ली जल संकट पर बीजेपी का हला बोल, पुलिस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है और आप देख सकते हैं किस तरीके से नारे बाजी हो रही है, प्लेकार्ट लेकर आएं, लेकिन यहां आपको ये भी समझना हुआ कि हर्याना सरकार क्योंकि पानी नहीं छोड रही है, कैनाल में, जब उना में पानी नहीं आ रहा है हम बड़ी बड़ी बाते करते हैं, लेकिन पानी तक अपने नाग्रेकों को हम नहीं दे पार है बिल्कुल देखिया, शोबनाची अपने सही कहा कि बिजली, पानी, ये सब वो मुद्दे हैं जिन पर हर सरकार, हर प्रतिनिती, हर पार्टी वोट मांगती है दिल्ली में भी तकरीबन हर बार चुनाव में यही बाते और यही वादे सुनाई देते हैं, लेकिन दिल्ली की ये जो समस्या है, आप भी इतने सालों से देख रहे हैं, हम भी इतने सालों से देख रहे हैं, कि ये समस्या हमेशा रही है जैसे ही गर्मी का वक्त आता है हर्याना सरकार और दिल्ली सरकार में आरोप प्रत्यारोप का सिलसला शुरू हो जाता है दिल्ली सरकार अभी कह रही है कि 1000 mgd प्रोडक्शन है पानी का और चहिए तक्रीबन 1200-1300 mgd यानि 2500-300 mgd की कमी है बहीं बीजेपी जो डेटा दे रही है कि हर्याना से समय कितना पानी छोड़ा जा रहा है 719 kg से कहा जा रहा है कि जरूरत है जो अग्रीमेंट के हिसाफ से देना चाहिए पहले ही जानकारी दे दी गई थी कि इस बार भीशन गर्मी पढ़ने वाली और ऐसी हीट वेप के बीश में जब लोग इतना परिशान हो रहे हैं लोग घंटो घंटो पानी के लिए इंतजार कर रहे हैं घर के बाहर खड़े होकर इंतजार कर रहे हैं ये भी कह दिया गया है की ओर से कहा गया है चुकि वाटर की सप्लाई कम है इसलिए जिन इलाकों में पहले दो दफा पानी जाता था दिन में दो बढ़ जाता था वहां पर एक ही बार वाटर सप्लाई हो पाएगी तो ऐसे में लोगों को कितनी जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा है आज दिल तमाम कदम जो है यह तमाम चर्चाए जो है वो पहले क्यों नहीं की जाती है सी नीर्स